नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi. मित्रों, जन्म कुंडली के तहत राजयोग देने वाले मुख्य तथ्यात्मक ग्रह, राजभंग को प्रदर्शित करने वाले मुख्य तथ्यात्मक ग्रह को आप कैसे चिन्हित कर पाएंगे? श्रीमद् भगवद गीता का संक्षिप्त एक व्यवहारिक दर्शन के तहत एक संक्षिप्त सार है। कर्मफल को भोगने के लिए हम इस मर्तलोक में हमारा और आपका पदार्पण हुआ है। भाग्य की रूपरेखा की बात करें, प्रारब्ध की रूपरेखा की बात करें, पूर्व जन्म की संकल्पना की बात करें, श्रीमद् भगवद गीता के तहत जब लॉर्ड कृष्णा, चूंकि वह आदि देव के रूप में हैं, उन्हें शरीर धारण करते हुए इस मर्तलोक में आने की आवश्यकता नहीं थी, परंतु जब अर्जुन अपने कर्तव्य परायणता को भूल चुके थे, युद्ध से विमुख हो रहे थे, उन्हें मोह माया के जंजाल में आना पड़ा था, उन्होंने उनका खुद का उद्धरण था अपने वाक्यांश के प्रस्तुतिकरण करते हुए उन्होंने लॉर्ड कृष्णा के तहत उनका संवाद भी मिलता है कि इस युद्ध के बजाय हम भिक्षावृत्ति में लिप्त हो जाएं तो बेहतर होगा। सामने हमारे मामा हैं, ससुर हैं, मित्र हैं, सखा हैं, भाई बंधु हैं, हमारे गुरु हैं, युद्ध करने की नौबत ऐसी क्यों आन पड़ी है? लॉर्ड कृष्णा और अर्जुन का एक महत्वपूर्ण, एक तथ्यात्मक, एक व्यवहारिक और आदर्शात्मक एक दर्शन के तहत जब लॉर्ड कृष्णा यह बताते हैं अर्जुन को कि आप युद्ध नहीं भी करेंगे तो कौरव मारे जाएंगे, अर्थात प्री डिसाइड है, जो होना है वह होना ही होना है। हमारे पूर्व जन्म की जो संकल्पना रही है, वर्तमान में हमारी नियति कैसी है, हमारे आचार व्यवहार का कैसा संतुलन है, हम अपने किस प्रकार के संस्कार में हैं, बहुत सारी ऐसी आदर्शात्मक मूल्यात्मक अवधारणा का समागम एक भाग्य के रूप में हम सबों को फ्यूचर में इस जीवन के भविष्य काल में वह मोटिवेट करती है। अर्थात श्रीमद् भगवत गीता में स्वयं भगवान थे लॉर्ड कृष्णा, जो मानव के रूप में एक सखा के रूप में अर्जुन के सापेक्ष उनके सारथी के रूप में थे। हमें और आपको मोटिवेट करने के लिए इस जीवन की व्यवहारिक और तथ्यात्मक दर्शन को समझाने के लिए भगवान नहीं आने वाले हैं। अर्थात जन्म कुंडली की बात करें तो यह प्लैनेट ही हम सबों को मोटिवेट करते हैं कि आप किस ग्रह से पीड़ित होने वाले हैं, किस ग्रह से राज्यों की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आप अपने जन्म पत्रिका के आठवां भाव, जो रहस्य का भाव है, मृत्यु का भाव है, उम्र की कैलकुलेशन भी आठवें भाव से की जाती है। आपको समझाने के प्रयास में आपकी जन्मपत्रिका का यह बारह भाव है। इस बारह भाव में अष्टम भाव जो रहस्य का भाव है, मृत्यु का भाव है, आयु की गणना भी आठवें भाव से की जाती है। आपको यह चिन्हित करना है कि आपके जन्मपत्रिका में अष्टम भाव में कितने ग्रहों की कंजक्शन मोड बनी हुई है, अर्थात कि, कितने ग्रह स्थित हैं। सपोज that चंद्रमा अगर आठवें है तो चंद्रमा मानसिक व्यवस्था को चरितार्थ करती है, हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में जलीय तत्व की व्यवस्था को बताती है। अष्टम का चंद्रमा यदि है तो शुष्क त्वचा है, आपको जलीय परिक्षेत्र से दूर रहने की आवश्यकता है। नाव की यात्रा, स्टीमर की यात्रा नहीं करनी है। दूसरी चीज, अपनी बौद्धिकता के सुंदर विकास करने हेतु आप चंद्रमा की उपासना करें, भगवान शिव की अर्चना करें। यदि आठवें में सूर्य है तो चूंकि सूर्य आत्मा है, सूर्य पिता जनक की व्यवस्था को यश कीर्ति सम्मान जनक और ऊंचे पद प्रतिष्ठा वाली व्यवस्था को चरितार्थ करती है। आठवें का सूर्य है तो सूर्य की उपासना पर विशेष फोकस करना है। प्रातः काल में आपको जल्दी बिस्तर त्यागना है, <clears throat> पिता का सम्मान करना है। यदि अष्टम का मंगल है तो मंगल को सेनापति माना गया है। अष्टम के मंगल का सीधा सा अर्थ है मित्रद्रोह हो सकता है, आपको चोट लग सकती है, आप अस्त्र और शस्त्र से आपको दूर रहना है। जमीन संबंधी विवाद में आपको नहीं पड़ना है। यह उत्सुकता आपके जीवन शैली में आपके सापेक्ष रहनी चाहिए। कोई भी कार्य यदि आप व्यवसाय करते हैं तो पार्टनरशिप से आपको दूर रहनी चाहिए, अर्थात अष्टम रहस्य मंगल अगर वहां विराजमान है, अष्टम भाव अर्थात मृत्यु भाव, उस अष्टम भावगत जो ग्रह स्थित होते हैं उन ग्रह की जो प्रकृति स्वभाव नेचर फीचर जो कैरेक्टर है वह आपको उसकी प्राप्ति में मशक्कत का अनुभव कराती है। यदि आठवें में बुध है तो सोच समझकर अपने वाक्यांश का प्रस्तुतिकरण करें, जुबान पर नियंत्रण रखें, अपने लॉजिकल अपने एक्सप्रेशन पावर पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि आठवें का बृहस्पति है तो सम्मान करने का प्रयास करें, अपने उम्र से बड़े ओहदे के लोगों के साठगांठ में रहें। आपके गुरु, आपके आचार्य के प्रति आपकी भावना अच्छी होनी चाहिए, उन्हें सम्मान की प्राप्ति में आपको पीछे नहीं आनी है। मादक पदार्थ के व्यसन में आपको नहीं आनी है। अष्टम का बृहस्पति अर्थात उदर का भाव, लीवर का भाव बृहस्पति का होता है। यदि आठवें में बृहस्पति है तो आप बृहस्पति की उपासना करें, विष्णु की उपासना करें। यदि आठवें में शुक्र है तो यदि आप मेल हैं तो फीमेल का सम्मान करें।
बहनों का, माताओं का, स्त्री का सम्मान पर विशेष ध्यान रखें। आपको प्रेम की आसक्ति का भाव यदि आपके सापेक्ष आपके व्यक्तित्व के संदर्भ में है तो आपको अलर्ट रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आठवें का शुक्र विरोधक होता है। आठवें में शनि है तो आपको शनि अर्थात अष्टम का शनि यद्यपि कारकत्व की प्राप्ति में मशक्कत कराती है नहीं है, वह एक राजयोग की श्रृंखला को आपके लिए बेहतर बनाती है। यदि अष्टम में शनि है तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपकी उम्र लंबी है। अष्टम में राहु है तो राजनीतिक परिक्षेत्र, मादक पदार्थ, शराब संबंधी व्यवसाय से आपको दूर रहने की आवश्यकता है। शूद्र जात से संबंधित लोगों का सम्मान करने का प्रयास करें। अष्टम में केतु है तो मुख संबंधी नासिका के ऊपरी हिस्से में समस्या आ सकती है। अर्थात मित्रों, जीवन की सुंदर व्यवस्था में कर्मफल सिद्धांत के आरोपण को सिद्ध करने के लिए हमारा और आपका इस जीवन में आविर्भाव हुआ है। प्रत्येक ग्रह के उसके प्रकृति स्वभाव होते हैं और अष्टम रहस्य मृत्यु भाव में जिन ग्रहों की स्थिति बनती है उन ग्रहों की प्रकृति स्वभाव, नेचर फीचर जो कैरेक्टर है, या उसके संदर्भ में हमें अलर्ट रहने की आवश्यकता है। मित्रों, जन्म कुंडली में राजयोग को प्रदान करने वाले कुछ सुंदर प्लैनेट होते हैं, कुछ असुंदर अर्थात नेगेटिव फीडबैक एक रिजल्ट के रूप में भी प्लैनेट जिम्मेदार होते हैं। हमारी जन्मपत्रिका में हमें चिन्हित करना है कि हमारे जन्मपत्रिका में पे करने वाले कौन से प्लैनेट जिम्मेदार हैं और नॉन पेबल प्लैनेट कौन से हैं। मित्रों, एक छोटी सी वाक्यांश का प्रस्तुतिकरण करते हुए मैं ज्योतिर्विद Pramil chaturvedi, नमस्कार।